आज के वीडियो में हम सिपाई फार्मा की बेसिक कुश्यन के बारें बात करेंगे क्यूंकि 2023 में जो 26 एप्रिल को एक्जम हुआ था ना और जब हमने इंटर्व्यू लिया था काफी इंटर्व्यू वाले वीडियो आपने देखा वागा चैनल पे तो उन्होंने बता है सर ब पूछ रहा है फंडमेंटल अंदर जाके पूछी नहीं रहा है सर नॉर्माल कुश्यन जो बेसिक आपको फंडमेंटल क्लियर है की नहीं जबकि मैंने इससे पहले भी आप रोगों को बदाए था कि इंडियान आर्मी हमेशा पेसिक कुश्यन पूछेगा आपको चाहिए अगर आप सिपाय फार्मा के एस्परेंट है देखें फास्ट कुश्यन आता है दी डेथ समधी ते इंक्लूट्स रेफर्स टू ड्रोग्स ऑफ एनिमाल प्लांट एन मिनेरल औरगन औरीजीन यूज उन्टिल फार्स सेंचुरी एडी एवस चक्रा हिपोक्रेट्स यह काफी इंपोटन कुश्यन है इस बार आया था हर बार यह रिपीट होगा विच सोरी हूँ इस दो फादर आप मैडिशिन माफी जाओंगा हूँ इस दो फादर आप मैडिशिन एवर्स हिपोक्रेट्स और एस जाई पीड़न या फिर पॉन्टू यह है हिपोक्रेट्स आप अपने एंसर मुझे कॉमेंट करके बताएंगे कितना आपने सही किया है वह भी इमानदारी के साथ ठीक है नेक्स्ट कुश्यन पर चलेंगे यूज ऑफ फार्मुलेशन मेड़ नियुमेरियस प्लांट रेफर एज गलनिकल्स प्लांट वेहिकल्स या फिर जैनेरिक्स इसका जो एंसर है तीन नंबर का ए गलनिकल्स इसका सही एंसर है दोस्तों चोथा नंबर चलें तो फास्ट फार्मस्टी शॉप वाज ओपन वारे बहुत ही ही इंपरणन कोश्यन है दोस्तों यह एक हो गया यह एक हो गया मार कलना है कोश्टिन आएगा आपका ठीक है जो आईपी होता है ना बहुत सरे होते है फास्ट सेकेंड यह पूरा आईपी पढ़ ले आप आईपी से कुष्चन आपको मिल जाएगा फास्ट एडिशन आप आईपी वाज पॉब्लिश्ट भाई नाइटीन फिप्टी फाई इसका सही एंसर है 85 75 65 गलत है ठीक है याद क सेकेंड कब हुआ था देखो या आगे ना इस सेकेंड एडिशन आप आईको आज पॉब्लिश्ट इन 1966 कब है 1960 फास्ट हुआ 1955 सेकेंड हो गया 1966 थार कब हुआ 1985 दोस्तों ठीक है कितना है 1985 और फोर्थ कब है 906096 फॉर्थ में हुआ 1996 में ठीक है और फिक्त एडिशन कब क्या बोलते हैं उसमें से आपको मिल जाएगा ठीक है तो यहां पर पूरे आई-पी पढ़ लेना तो उसके बाद आदले शिक्स एडिशन आप आई-पी फॉब्लिश्ट इन 2010 में यह फ्लब्लिश्ट हुआ था उसके बाद सेवेंध एडिशन आपी कब हुआ दोजन चोध यह क्या होता है बारा नंबर कुश्ट डॉक्टर बी एन घोष्ट भी मुखार जी नित्यानाद और प्रशन्त हो था तो इसका सही अंसर है डॉक्तर बी एन घोष्ट ठीक है यह काफी इंपरण कुश्ट आपके लिए हो जाता है ठीक है और इसके साथ यह भी पूछले कि इस एर में फास्ट एडिशन आप आई पी वाज एंड इट इस पॉब्लिश्टी ठीक है तो उहां पर आपने याद कर लेना कभू आता 1995 में ठीक है उसके बाद यह 13 नंबर कुश्ट काफी इंपर्टन आपके लिए होने बाला है कि तो फार्मास्टी एक्ट कॉम इन फोर् इस वीडियो को मैं आपने जो टेलीग्राम चैनल डाल दूंगा तक आपके पास रहे जाए एक्जाम जाने से पर लिए देख लेना अगर आपने टेलीग्राम चैनल जॉइन नहीं किया तो आर्मी सार ओफिसेल कहीं भी टेलीग्राम में डूंड़ेंगे मिल जाएंगे 600-600 जो डिफेंस के लिए मैनत करते हैं अगर आप चैनल में नया है लगता है यह चैनल यूजब कर सकते हैं और वीडियो के एक लाइक करती है अगर आप पूरा ने सब्सक्राइब है तो चले यह हो गया PCI आपको पता है PCI के दौरा आपकी जो सार्टिफिकेट होता है यहां म को दौरा आपको एक चीज बता दूँग जब कर दोधा करतो टी फार्मा हो या फलाह करता है अब बहुत सर अ क्षी नहीं है क्य confirmation देख है कि बेची सब्सक्राइब कर सकते हैं और अब याप्लकुल कर सकते हैं प्राइड कर सकते हैं अभी आप बिलकुल एंप्लander कर सकते ह हैं उसके अभी चलते हैं कि नेक्ष्ट कुश्यन को पर कि क्या होता है इसका पूल-फर्म पूछा है यूनाइटेट स्टेज्स आफ इस वफार्म को ओपिया तो फार्मकुटिक है तीनों आप को odd तो एक्जम में बैठेंगे ना आपको लगएगा क्या या ती नूमर ना यह होगा तो युनिटेट स्टेट्स ऑफ फार्मा कोपिया तो इसको याद कले ना क्योंकि उस ताइम पर क्या है फिर आपको पता नहीं चलेगा और आपने यहां पर प्राटिस नहीं करके जाओगा तो आपको लाया कि यही सही अंसर है गलत नहीं करना ठीक है तो फास्ट यूएस फार्मा कोपिया वाज एस्टाबिस्ट इन 1820 में यह एस्टाबिस्ट हुआ था यह काफी ज्यादे इंपराइंट कुश्चन नहीं है लेकिन इसका उपर वाला इंपराइंट है वो मार्क कर लेने जो जो मैं इंपराइंट बोल रहा हूं आपको तो फास्ट नेशनल फर्मूले वाज एस्टाबिस्ट बहुत इंपरा इंपराइंट है फास्ट आइपी काफी इंपर्टन कहीं पर पूछा जाता है ठीके चेर्मन मगेरा तो इसका जो सही एंसर है सप्लीमेंट टू दो फास्ट एडिशन आप आइप आज पॉब्लिश्ट इन नाइटीन सिक्स्टी सेंटिफाइब सिक्स्टीफाइब और सिक्स्टीफाइब गलत एंसर है याद रख लेना ठीक है और वीडियो अच्छा लगए तो प्लीज लाइक कर देना इसमें सो कुश्टन काम नेक एमसी क्यू बनाए आपके लिए स्पेशली तो इसमें पचास क कुशन आज डिसक्रशन करेंगे नेक्स्ट तुमर पचास कुशन डिसक्रशन करेंगे तो इस मेहनत के लिए एक लाइक कर दीजिए चले आगे बरते हैं सप्लीमेंट ऑप्तो सेकेंड एडिशन वाज एड़ेडिन नाइटीन सिक्स्टी सेवेंटिफाइब और सिक्स्टी या एपी जो सई एंसरे बीस नबर का सी दो साजी फ़िए फॉल फॉर्म आप MDI क्या है इसका MDI का फूल पर्म क्या है मतुरे डोज इनलर मेटेट जूज इनले क्लिए ट्रिक मेटेट डर्ख इन फूजन इसका सई है मेटेट डोज इनलर ठीक है मिदियं ऑप इंपोड़न एक मिनिट इसको छोटा करता हूं को ज्यादा हो गया ओके एब्री डोजेस फर्म इन्हें कम्बिनेशन अव ड्रोग और डिफ्रेंट काइंट आफ नॉन ड्रोग कमपोनेंट्स कॉल्ड एडिटिव्स नॉन एडिटिव्स नियू केमिकल एंटाइटी या अल अब दिस यह ए है इंटाइट आइट पराइट आइट उन्हेट भुटेण यह ड्रोग च्प्रेंज पर्णुक्र मखव यूल इसका जो सही एंटाइट अट आफ लू अब्ली डूट मॉट इंटाइट इन्पर्णुक्विष्ट्छेन प्यूट इंप यू तो इसका जो सहीं हैं श्यू सुइटेट फॉर मिक्सिंग फूइच फॉलेंग पाउडर हाइग्रो स्कॉर्पिक भोलाटाइल या फिर एवरेंसेंट तो इसका जो सही एंसर है 25 नावर का सी एक्टोटिक ठीक है यह काफी साइन्स फॉर्मॉला है फार्मासिक वार्स है इसलिए मुझे ठीक से यह प्रॉन सथे फॉलिंग ये एक क्विटिक सब्स्टनस्थ में च्री में च्णोन कोंज या फिर आर्सतन्थंशिन है यह एंसर है 27 नमबर का A 28 में आ गया capsule in which of the powders are enclosed are made of galatine rice flour fructose या भी dextrose यह काफ़ important question है दोस्तों मार कलेना इसको अथाइस का capsule capsule in which powders are enclosed are made of galatin ठीके सही एंसर है उसके बाद dotches are mint for application in bocal cavity rectal cavity vaginal cavity यह फे नाजल cavity यह काफ़ important question nursing assistant में भी पूस्ता है तो इसका सही एंसर है vaginal cavity in female the drug should be given very careful in which stage mensuration lactation pregnancy या फिर all of this या फिर एंसर है all of this यह भी काफ़ी important question है दोस्तों ठीक है when two or more drugs are used in combination to increase the pharmacological action the phenomenon is known as synergy tolerance protein potentiation या फिर आइडो और साइने क्राइसी इसका सही एंसर है a next चलते हैं पत्तिशन और when the action of drug is opposite by the other drug the phenomenon is called anthogen analysis addition या फिर आंटी ओक्सिदेंट तो सही एंसर है इसका आंटो जाइने आंटोजिम शोरी चलते हैं next 33 डेस्ट इन्द स्टेट आप फाइकसिस एंड फिजिकल ड्रग डिपेंडेंस इसका जो अमसर्न है आपको a vibration addition and anitaxy या फिर टोलर्रेंस इसका सही है addiction accurate tolerance is known as addition idosinus या फिर तेक्खा फाइला शिक्स a vibration ये फार्मासिस तो ने आप लोग कैसे करते हो या ये थो वार पढ़ने भी नहीं है रहे पता ने आप लोग कैसे बढ़ते हो इसको ठीके तो इसका जही एंसर है c है ठीके ए genetically determined abnormal or unusual responsible to a drug is idosinesis tolerance genetic phyloemism या फिर शायलिजिम इसका सही एंसर है a powder used for external user dusting powder bulk powder divided powder या फिर abortion powders या है dusting powder ठीके bulk powder are potent non potent both a and b and none of this bulk powders are non potent ठीके इन फ्लूएंशन या क्या इन सफुलेशन आर इंट्रोजूस्ट इन इंट्वीच अव द बोड़ी केविटीज नोज थ्रोट यह और अल अब दिस ये अल अब दिस इसका सही एंसर है 38 आप नीचे कमेंट करते जाना आपका कितना सही एंसर अब पचास से ठीक है पाउडर्स आर मोर स्टेवल देन क्या है टेबलेट शीरप कैप्सुल और एकजलीज तो इसका सही एंसर है शीरप क्या था कुछन पाउडर्स आर मोर स्टेवल देन इस क्या होता है यार कॉमेट्स करना थोड़ा इस क्विश्चन को समझाना मुझे इस स्टेवलीज देते वे माईंडर्स आर माईडर्स आर मैंटन रॉल तो इसका स्ट्पल इस आरो मोर स्रेप यह पिर ऑगानो नॉलो फितिक एडेक्टिव इसका जाएंसर है डायूटेंट एकरिंग तो इसके बाद चलते हैं 43 बे विच पाउडर मुस्ट भी स्टेयलाइज बीफोर वेर यूज मेडिकेट दस्टिंग पाउडर्स नॉलमेडिकेट पाउडर्स नेच्राल दस्टिंग यह सर्जिकल दस्टिंग पाई सर्जिकल दस्टिंग पाउडर्स यह साहिएंस है दो मोनो फैसिक लिक्विट दोजेस्ट फ्रम इस देस्ट सलूशन टू पोर्स फाइन और माइक्रो प्रू सलूशन ओके दी फटिवाइब में चलते हैं दो कंपोनेट प्रेजेंट इन फटी इस नोन सॉलुशन स्टाल यह इसलुट ऑकैं पर टीश्ट बैन पर चलते हैं है सलूशन ऑटेस्ट दोजेस्ट फ्रम मोनो फैसिक औफैसिक ट्राइफैसिक सलेट सुलूशन आर ओनो फैसिक डोज़स फोर्म ओके फ्रॉटपेंस अर्ज लिक्विट प्रषण बैकोस विस्कोस, नॉन विस्कोस, सॉलिड और ग्यास, थ्रोट पैनर विस्कोस ठीक है, तो 48 का ए, 49 का नाजल ड्रॉप शुट भी है प्येज, काफ़ी इंपर्टन कोश्चन है, यह सिप्राई फर्मा नर्सिंगा दोनों में पूसता है, नाजल ड्रॉप सुट है प्येज फाइब विदियो में तो आप मुझे कॉमेंट करके बताएंगे कि कितने कुशन आपका सही हुआ और वीडियो अगर आच्छा लगे और आप कौन से टॉप विक में इसे प्रिवियोस यूर कॉश्चन जाते हैं मुझे कॉमेंट करें, जाएंगे हैं अप्य उनिफॉर्म